हलो फ्रेंड्स आज हम हैं नैना माता और अभी हम थोड़ा सा एक्स्प्लोर कर रहे थे यहाँ पर बैजिटेशन तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुती डिफ्रेंट डिफ्रेंट काइन के प्लांट्स हैं higher altitude के देवदार आप देख सकते हो यहां पे और बरवरी यहां पे हैं और सबसे इंपोर्टेंट प्लांट यह जो मुझे यहां पे मिला है आप यह देख सकते हैं इसका बोटनिकल नाम है अलिगैनस अम्बिलेटा और लोकली हम इसको घ्याई कहते हैं जबकि इसका कॉमन नाम ओटम ओलिव है यह बनस्पती परिवार अलिगनीसी से समन्दित है फ्रेंड्स यह थोड़ा higher altitude का प्लांट है और इसके प्लांट एक हजा से तीन हजार मीटर की उन्चाई तक आसानी से मिल जाते हैं मंडी में मैंने सरका घाट रेंज में इसको maximum ग्रो करते हुए देखा है इसके राइफ फूट्स एडिवल होते हैं और यह बहुत ही दिलिशियस होते हैं जिनको की हम बहुत रौ और कुक्ट खा सकते हैं अगर हम इनकी फूट वैल्यो की बात करें तो यह रिच हैं प्रोटीन और विटामिन सी में इसके अलावा इन में फॉस्पोरस, पोटाशियम, मैगनीशियम, केल्शियम और आइरन भी प्रचूर मातरा में मिलता है अगर इस प्लांट की मेडिसिनल वैल्यो की बात की जाएं तो ट्रडिशनली इसकी लीव्स और फूट्स को डाइरिया और डाइसेंटरी चेक करने के लिए यूज किया जाता था जबकि फ्लार्स को एक हार टॉनिक के रूप में यूज किया जाता था अगर हम इसके recent medicinal value की बात करें तो मैंने यह आप लोगों के लिएक इंटरनेट से download किया है जिसमें आप देख सकते हैं कि how many diverse medicinal uses this plant has इसमें की प्रमुख हैं anti-cancerous, anti-diabetic, haptoprotective and naproprotective means useful in kidney and liver functioning friends food और medicinal value के अलावा भी इस plant के बहुत अन्य uses हैं जैसे कि इसको एक fuel के रूप में यूज किया जाता है तथा इसकी पतियां बक्रियां खाती है beautiful flower और silvery white leaves होने की वैसे इस plant को हम एक ornamental plant के रूप में ग्रो कर सकते हैं एक चीज दो इस plant में बहुत special है वो यह है कि इसके fruits room temperature पर 15 days तक store किये जा सकते हैं तो friends यह बहुत अच्छा plant है जिसको कि हमें commercially एक horticulture plant के रूप में develop करना चाहिए जिसमें की horticulture department आहां भूमी का निवा सकता है हम एक ऐसी variety develop कर सकते हैं जिसमें की fruit size थोड़ा सा बड़ा हो और इस तरह यह जो variety होगी एक climate resilient food crop हो सकती है जो की लोगों की health promote करने और livelihood promotion में आहां भूमी का निवा सकती है So friends that's all for this plant I hope this information is useful to you Thank you for watching and listening